हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका new current job में। तो आज की video में हम बात करने वाले हैं bharat financial inclusion limited company के बारे में। तो ये जो कंपनी है बहुत ही अच्छी कंपनी है और बहुत ही बड़ी कंपनी है। ये टॉप 10 कंपनियों में से आती है और इसमें आप जॉब कर रहे हैं तो आपको बहुत सारी सुविधा इसमें मिलने वाली है। तो अगर इसमें जॉब करना चाहते हैं तो इस इस video को अंत तक देखिए। इस video में हम बहुत सारी जानकारी देने वाले हैं। और अगर आप चाहते हैं नए-नए job की notification सबसे पहले पाना तो हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और BEL icon दबा दीजिए, क्योंकि नए-नए job की notification इस चैनल पे आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट की इसमें VACANCY आई हुई है और कहाँ-कहाँ के लिए है। तो यहाँ पे सबसे पहले पोस्ट की बात कर ले तो पोस्ट यहाँ पे दिया गया है कि लोन ऑफिसर के लिए VACANCY आई हुई है। लोन ऑफिसर के लिए ज़्यादातर इसमें VACANCY आती रहती है और इसमें बहुत दिनों पर VACANCY आती है। ये इसमें हमेशा VACANCY नहीं आती है। तो ये बहुत ही सुनहरा मौका आया हुआ है। अगर इसमें आप जॉब करना चाहते हैं तो जितना जल्दी हो सके इसमें अप्लाई करें। उसके बाद इसमें जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन जो आपकी होनी चाहिए वो ट्वेल्थ पास है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या ग्रेजुएशन है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दिया गया कि एक्सपीरियंस यहाँ पे दिया गया कि ट्वेल्थ पास के लिए 1 से 2 साल का एक्सपीरियंस है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आप ग्रेजुएट है तो आपको एक्सपीरियंस की कोई ज़रूरत नहीं है, फ्रेशर है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसमें एज की बात कर ले तो एज यहाँ पे दिया गया है कि 18 से 28 इयर्स के बीच में आपकी एज है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात कर ले यहाँ पे कि जो इसमें बेनिफिट मिलती है वो P F, E S I C, gratuity, term life insurance, group personal accidental insurance, ये सब इसमें बेनिफिट मिलती है। उसके बाद बात कर ले यहाँ पे इसमें अप्लाई कैसे करें, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दो दो मेल आईडी दिया गया है। किसी भी मेल आईडी पे अपना रिज्यूम शेयर कर सकते हैं इसमें अप्लाई करने के लिए और कॉल आने की वेट कर सकते हैं। यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी दिया गया है, इसी की सहायता से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद डेट की बात कर ले तो डेट यहाँ पे कहीं भी नहीं दिया गया है, तो जितना जल्दी हो सके इसमें अप्लाई करें क्योंकि इसमें सीट भी बहुत ही लिमिट रहती है। उसके बाद रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट की बात कर ले कि इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाली है, तो डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिया गया कि resume, passport size photograph, educational certificate, जो आपकी क्वालिफिकेशन है वहाँ तक की आपकी सर्टिफिकेट चाहिए, PAN card, Aadhaar card, driving licence, ये सब डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए तभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और बाइक मैंडेटरी है, बाइक आपके पास हर हाल में होनी चाहिए क्योंकि जो वर्क होगा वो बाइक से ही जाना होगा कहीं भी, और उसके साथ बाइक की जो पेट्रोल की खर्चा होगी वो कंपनी खुद देगी। उसके बाद इस video में बस इतना ही बताया गया है। अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं नए-नए job की notification सबसे पहले पाना तो हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए। Thank you.